हेलो एवरीवन, आज की वीडियो में हम इस designer sleeves को बनाना सीखेंगे। बहुत ही आसान तरीके से आज हम आपको ये बनाना बताएंगे। अगर आपको आज की वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को LIKE करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE कर लें। तो इस sleeves को बनाने के लिए जैसे कि आप देख सकते हैं हमने ये डबल लेयर कपड़ा लिया है। इस कपड़े का जो साइज़ लिया है वो हमने 22 इंच लिया है। 16 इंच हमने ये रेडी sleeves रखनी है, इसके लिए हमने 22 इंच कपड़ा लिया है। अब जो आप देख सकते हैं जो ये कन्नी वाली साइड है हमारे कपड़े में, जो ओपन साइड है हमारे कपड़े की, उस साइड से हमें 4 इंच का एक निशान लगाना है। सेम यही निशान एक कॉर्नर पर लगाना है और 4 इंच का निशान ही दूसरे कॉर्नर पर लगाना है। अब जो हमने ये निशान लगाए हैं, इन निशान को हमें एक स्ट्रेट लाइन में मिला लेना है। मिलाने के बाद अब हमें जो हमारे कंप्लीट कपड़ा है उस कंप्लीट कपड़े से ये 4 इंच कपड़ा अलग कर लेना है। इस तरह हमने जो हमारा कंप्लीट कपड़ा था उससे 4 इंच कपड़ा अलग कर लिया है। बाकी जो हमारे पास कपड़ा बचा हुआ है उस कपड़े को हमने डबल फोल्ड कर लेना है। कपड़े को डबल फोल्ड करने के बाद अब कपड़े में ऊपर से नीचे की तरफ 6 इंच का एक हम निशान लगाएंगे। इस तरह हमने ये 6 इंच का निशान लगाया है। अब इस 6 इंच के निशान के नीचे हम 6 इंच का निशान अपनी आर्म होल का लगाएंगे। हमने जो हमारा टॉप है उसमें 6 इंच आर्म होल लिए हैं, तो हमने ये आर्म होल 6 इंच लगा लिए हैं। अब जो ये दोनों 6 इंच के निशान हैं, इन दोनों निशान में हमें अपनी आर्म होल की शेप देनी है। तो वो शेप देने के लिए हमें, जैसे आप देख सकते हैं, हमने इसमें एग स्टाइल से एक निशान बनाया है। इस तरह आप इस आर्म होल के लिए अपने एग स्टाइल में निशान बना सकते हैं। ये आर्म होल का निशान लग चुका है हमारा। अब ऊपर से हमने 6 इंच लिया है, इससे थोड़ी आगे हमें 6 इंच और लेना है, निशान लगाना है। फिर थोड़ी सी आगे हमें 6.5 इंच पर निशान लगाना है, फिर 6.5 इंच पर, थोड़ा बीच में आके हमें 7 इंच ले लेना है निशान। फिर हमें डाउन 6.5 इंच रखना है, फिर हमने 6 इंच रख लेना है। अब आप देख सकते हैं हमने जो ये निशान लगाए हैं 6 इंच, 6.5 इंच, 7 इंच, इन निशान को हमें आपस में मिलाना है। यहाँ तक हमने निशान लगा लिए हैं और इनको आपस में मिला लिया है। अब ये निशान लगाने के बाद अब जो ये वाली साइड है, इस साइड हमें अपनी बाजू की फिटिंग लगानी है। हमारी बाजू की फिटिंग 9 इंच है, तो हमें 9 इंच के 4.5 इंच हाफ करके लगाने हैं, कोई एक्स्ट्रा मार्जिन इसमें नहीं रखना है। 9 इंच है तो चार, 4.5 इंच हमने निशान लगा लेना है और उसको इस तरह नीचे तक शेप में मिला लेना है।
इस तरह आप देख सकते हैं हमने जो हमारी बाजू की ड्राइंग है, इस ड्राइंग को कंप्लीट बना लिया है। I hope ये ड्राइंग आपको अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर ले और साथ में जो बेल वाला बटन है उसे भी दबा लें। बाजू की कटिंग कर ली है। अब हमने जो आर्म होल का निशान लगाया है उसकी भी कटिंग कर लेनी है। और बहुत ही आसान तरीके से हमने इस डिज़ाइनर बाजू की कटिंग कर ली है, जैसे आप देख सकते हैं। बाजू की कटिंग करने के बाद अब हमने जो चार इंच कपड़ा एक्स्ट्रा कट किया था उस कपड़े को लेना है। और आप देख सकते हैं हमारी जो बाजू की फिटिंग है वो नौ इंच है। तो नौ इंच हमारी फिटिंग है, नौ इंच में हमें तीन इंच और एक्स्ट्रा ऐड करने हैं और बारह इंच कपड़ा कट कर लेना है। बारह इंच हमने एक कफ के लिए कपड़ा कट कर लिया है। हम अपनी बाजू की सिलाई करेंगे। तो ये हमने जो बाजू कटिंग की है, अब हम इसको सीलना बताएंगे। सबसे पहले आप देख सकते हैं हमारी ये बाजू जो हमने प्रॉपर तरीके से कट कर लिए हैं। हमारी जो ये बाजू है, अब हमको इसको ओपन करना है। आप देख सकते हैं ये आर्म होल की गोलाई है हमारी। अब जो नीचे से फिटिंग वाली साइड है, इस साइड से हमें बाजू को इस तरह फोल्ड करना है, बिल्कुल पतला सा, और फिर एक बार और फोल्ड करना है। और फोल्ड करने के बाद हमें इसको सील लेना है। इस तरह आप देख सकते हैं हमने इस तरह फोल्ड कर लेना है हमारी बाजू को। और इस तरह हमें अपनी जो कंप्लीट जो हमारी बाजू है उसको जिस शेप में हमने कटिंग की है उसी शेप में धीरे-धीरे हमें फोल्ड कर लेना है। अगर आप इसको फोल्ड नहीं करना चाहते तो आप इसको पीको भी करा सकते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं हम पर सिलाई के साथ ही इसको फोल्ड कर लेंगे। बहुत ही आसानी के साथ ये हमारी फोल्ड आसानी से हो जाएगी। आजकल इस sleeves का ट्रेंड बहुत ज़्यादा चल रहा है। आप वीडियो पर बने रहें और वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद आप थोड़ी बहुत भी सिलाई जानते हैं तो इस sleeves को आसानी से घर बैठे बना सकते हैं। इस तरह आप देख सकते हैं हमने जो हमारी sleeves हैं उस sleeves को कंप्लीट फोल्ड कर लिया है। हमारी sleeves को हमने कंप्लीट फोल्ड कर लिया है। फोल्ड करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी sleeves हमारे पास इस तरह कुछ बन के आई है। इस तरह हमने चारों तरफ से सिलाई लगा ली है। अब सिलाई लगाने के बाद अब जो हमने अपने sleeves में कफ, कफ के लिए कपड़ा कट किया था उस कफ के कपड़े को लेना है, उसको सिंगल करना है। सिंगल करने के बाद उस कपड़े को हमें इस तरह डबल फोल्ड करना है और डबल फोल्ड करने के बाद हमें इस कपड़े को आधा आधा इंच के गैप में साइड से दोनों साइड से सील लेना है।
ये जो हमारी बाजू का कफ था उसको हमने एक साइड से सील लिया है। सेम इसी तरह हम दूसरी साइड से भी सील लेंगे। कफ को सीलने के बाद अब हमको इसको सीधा करना है। इस तरह हम बिल्कुल जो हमने कफ को सीला है उसको सीधा कर लेंगे। कफ को सीधा करने के बाद हमारा कफ सिल चुका है। सीलने के बाद, सीधा करने के बाद उसको हल्का सा अंदर की साइड हमें इस तरह फोल्ड करना है। इस साइड से भी हमें हल्का सा अंदर की तरफ फोल्ड करना है। एक पैर का आप ये गैप मान सकते हैं, एक पैर हमें अंदर की तरफ फोल्ड करना है। इस तरह हम दोनों कपड़े को ऊपर और नीचे दोनों साइड को एक पैर अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और इस पर प्रेस कर लेंगे। कपड़े को फोल्ड और प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं हमने इस पर प्रेस कर ली है। प्रेस करने के बाद इस तरह हमारी जो क्रीज है वो बन चुकी है और जो हमारी कफ है वो ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी है। कफ को प्रेस करने के बाद अब जो हमने हमारी sleeves को रेडी करके रखा हुआ है उस sleeves को लेना है। ये जो हमारी sleeves की है वो सीधी वाली साइड है, इसके अंदर वाली साइड हमारी उल्टी है जहाँ पे हमने अपनी sleeves को अंदर की साइड फोल्ड करके रखा था। सीधी वाली साइड लेनी है और जो हमने sleeves को रेडी किया है उसको हमें बिल्कुल कफ के बीच में डालना है, कुछ इस तरह आप देख सकते हैं। इस तरह डालने के बाद एक इंच हमें कफ से छोड़ना है अपनी sleeves को और एक इंच की दूरी पर हमें अपनी sleeves रखनी है और रखने के बाद हम अब इसको सील लेंगे। इधर की साइड हमारा कपड़ा जो हमारी कफ है वो थोड़ी एक्स्ट्रा बच के आएगी क्योंकि हमने कफ थोड़ी एक्स्ट्रा कटिंग करके रखी हुई है। हमारी जो कफ आएगी वो एक्स्ट्रा आएगी क्योंकि हम इसमें जब टिच बटन लगाएंगे तो ये अंदर की साइड फोल्ड हो जाएगी। इस तरह आप देख सकते हैं हमारी जो sleeves हैं वो प्रॉपर तरीके से ऑलमोस्ट रेडी हो चुकी हैं। अब जो हमने अपनी sleeves में टिच बटन को ऐड करना है तो उसके लिए आप देख सकते हैं जो हमारी एक्स्ट्रा वाली जो कफ है उसको अंदर की तरफ फोल्ड करेंगे और एक प्रॉपर गैप हम बीच में रखेंगे कफ में और यहाँ पर हम दोनों साइड टिच बटन लगा लेंगे। टिच बटन लगाने के बाद आप देख सकते हैं हमने जो हमारी sleeves है उसके कफ में टिच बटन ऐड कर लिए हैं और टिच बटन के ऊपर हमने दो बटन लगाए हैं जिससे जो हमारी sleeves है वो और भी ज़्यादा सुंदर लग रही है। इस तरह हमने टिच बटन और बटन लगाने के बाद अब हमें जो हमारे आर्म होल वाली साइड है उसको फोल्ड करना है और ऊपर की साइड एक छोटा कट लगा लेना है।
इस तरह हमने ऊपर की साइड एक छोटा कट लगाया है, आप देख सकते हैं। अब जिस भी कुर्ती में, ब्लाउज़ में, टॉप में हमें sleeves को लगाना है, उसको लेना है। हमने अपने इस टॉप के शोल्डर की आप देख सकते हैं, शोल्डर का जॉइंट है, बिल्कुल सेंटर में जो हमने कट लगाया है उसको शोल्डर के जॉइंट पे रखना है और प्रॉपर तरीके से हमें को इसको सील लेना है। अगर आपकी sleeves का आर्म होल थोड़ा सा छोटा आ रहा है या बड़ा आ रहा है तो उसको आप अपने आर्म होल के साथ एडजस्ट कर लें, या तो थोड़ा बहुत आप अगर आर्म होल छोटा आ रहा है sleeves का तो sleeves को थोड़ा कट कर ले, अगर टॉप का छोटा आ रहा है तो टॉप का थोड़ा सा कट कर लें। बाकी आपने एडजस्ट काटा है तो बिल्कुल फिक्स आएगा, छोटा बड़े आने का कोई काम नहीं होगा। इस तरह आप देख सकते हैं हमारा जो आर्म होल है, जो टॉप की और sleeves दोनों फिट आई है और हमने इसको अपने टॉप के साथ अटैच कर लिया है। और अटैच करने के बाद आप देख सकते हैं हमारी जो sleeves का फाइनल लुक है वो एकदम बन के रेडी हो चुका है। I hope ये वीडियो आपको बहुत अच्छी लगी होगी और आप भी इस sleeves को आसानी से घर बैठे बना लेंगे। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, SHARE करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लें और साथ में जो बेल वाला बटन है उसे भी दबा लें। ये हमारी sleeves का फाइनल लुक है, आप देख सकते हैं। ये sleeves हमने बहुत ही आसान तरीके से।